नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम टमाटर की नर्सरी के ऊपर बात करेंगे। बहुत सारे दोस्तों की डिमांड रहती थी कि आप कौन-कौन सी नर्सरीज़ की वैरायटी लगाते हो, कौन-कौन सी टमाटर की वैरायटीज़ है। तो आपको आने वाली आगे वीडियोज़ में बहुत सारी और भी अच्छी अच्छी वैरायटीज़ के ऊपर वीडियो मिलने वाली है। तो सबसे पहली आज की वीडियो जो हम बात करने वाले हैं दोस्तों, वो आती है हमारी BASF की Nunhems की US 2853 verity. काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं, गर्मियों के लिए इसको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। तो इसमें आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं गर्मियों के मौसम में। तो इसकी बात कर लेते हैं दोस्तों, 6 ग्राम की आपकी पैकिंग आती है, जिसमें कि लगभग जो है तीन सौ, तीन हज़ार के बीज आसपास इसमें बताए जाते हैं। और टैग प्राइस की बात की जाए तो सात सौ पच्चीस रुपये आपको दिख रहा है इसमें, जो कि आपके लोकेशन और टाइम के हिसाब से जो है वेरी करता है। हो सकता है इस बार कुछ और हो, पिछली बार कुछ और होता है और अगली बार आपको कुछ और मिले, या कहीं आपको जो किसी और शॉप में जो अलग अलग प्राइस में मिल जाता है अप डाउन में। तो प्राइस के ऊपर ज़्यादा बात नहीं करेंगे दोस्तों। और दोस्तों तो गर्मियों के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है प्रेफर किया जाता है। और बीज दोस्तों इसका इस तरीके से पॉलिश हो, हुआ रहता है डेल्टा मैथ्रिन और जो आपका रहता है कप्तान के साथ, जो कि फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड का काम करता है। जैसे आप नर्सरी में बेड बनाते हो, छोटा सा आप देख पा रहे हो पीछे बेड हमने बनाया, छोटी मिट्टी को काफ़ी बारीक किया हुआ है, उसमें हमने जो है थोड़ा बहुत खाद वगैरह मिलाया हुआ है। अभी फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड भी मिलाएंगे इसके ऊपर से, क्योंकि बीज फटने के बाद जो है वो जो ट्रीट हुआ होता है हमारा बीज, वो ज़्यादा जो है असरदार नहीं रहता है, तो हमें बाहर से उसको देना पड़ता है। एम पैंतालीस एलियट वगैरह आप इसमें डाल सकते हो उसके बाद। और दोस्तों फरवरी का महीना है, जैसे आप देख पा रहे हो कि पीछे हमारी नर्सरी जो है अभी ये नौवें दिन का फुटेज है। हमने इसकी जर्मिनेशन जो है वो छठे दिन से शुरू हो गई थी, सातवें दिन में काफ़ी अच्छी जर्मिनेशन आ चुकी थी। बीच में हमने इसमें पॉलीथीन ढकाए थे, पूरी तरीके से डूम बनाया था, पैकिंग बनाई थी। फरवरी का महीना है तो टेम्परेचर थोड़ा डाउन रहता है, पर अभी धूप से जो है काफ़ी राइज गया था, तो एकदम से जर्मिनेशन हमारी हो गई थी छः दिनों के अंदर अंदर। सातवें दिन में हमने बोरे हटा दिए थे। अभी नौवें दिन की आप फुटेज देख पा रहे हो, काफ़ी अच्छी वैरायटी, काफ़ी अच्छे जो है पतले पतले से के पत्ते आपको देख पा रहे हो कि एक एक इंच के आसपास पौधा हो चुका है। और चारों तरफ आप देख पा रहे हो बारिश भी हुई थी बीच में पानी की वजह से, जैसे हमने डूम बनाए रखा था, ढकाए रखा था, ह्यूमिडिटी के कारण जो है इसकी थोड़ी हाइट भी बढ़ गई है पौधे की। तो अभी हम जो है इसको दस पंद्रह दिन के बाद हम इसकी प्लांटेशन भी कर देंगे। बहुत ज़्यादा आपको आगे आने वाले वीडियो में इसकी प्लांटेशन से लेकर harvesting तक का फुल शेड्यूल, क्या प्रोडक्शन रही, क्या क्या इसके हमें जो है क्या क्या इसमें डाला, क्या क्या शेड्यूल रहा, पूरा वीडियोज़ आपको देखने को मिलेगी। और दोस्तों अट्ठाईस तिरपन वैरायटी के हमने तीन ही पैकेट लगाए हैं, ज़्यादा नहीं लगाए हैं। और भी वैरायटीज़ के हमने दो तीन तीन चार चार पैकेट और भी लगाए हुए हैं, जिसका आपको डिटेल में देखने को मिलेगा कि किस तरीके से उसकी प्रोडक्शन है, क्या क्या उसके रिजल्ट हैं। तो इसी के साथ दोस्तों अगर कोई सवाल या सुझाव आपका रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।